हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप सब, स्वागत है आप सभी काज के एक नए वीडियो में आज के सिर्ण हम बात करने वाले हैं आईक्यू के तरफ से आने वारे एक और नए स्मार्टफोन आईक्यू Z9 के बारे में जो कि fully loaded smart phone होने वाला है as compared to IQ Z7 फोन में प्रोसेसर भी काफी दगणा देखने को मिलता है इस फोन में जो प्रोसेसर यूज किया गया है under 20,000 के फोन में वो प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है 25,000 से 30,000 के फोन में तो same processor under 20,000 के phone में use किया गया है तो यह काफी ज़्यादा impressive phone होने वाला है आज के इस पर हम बात करने वाले है इस phone के सारे details के बारे में सारे specifications के बारे में हम बात करेंगे से वीडियो को last तक जरूर देखिएगा और अगर आपनों को वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजेगा और इसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करके bell icon call पर select कर लीजेगा तो चलिए सबसे पहले शुरू करते है इस phone के operating system के बारे में तो इस phone में हमें out of the box देखने को मिलता है fun touch OS 14 with android 14 जिसमें आपनों को 2 years of update और 3 years of security page update देखने को मिल जाएगा और इस phone में bloat wares और third party apps भी देखने को मिल जाते हैं अब बात करते हैं इस phone के display के बारे में तो इस phone में दिया गया है 6.67 inch full hd plus amoled flat display जिसका touch sampling rate है 300 hertz with 120 hertz fast refresh rate इस phone में हमें 5 hole camera cutout देखने को मिल जाता है phone के bezel के बारे में अगर हम बात करें तो इस phone में bezel average देखने को मिलता है phone का जो display है दोस्तों वो होने वाला है 8 bit display और इस phone का सबसे खासियत की है कि इसका जो peak brightness है वो होने वाला है 1800 nits generally इस segment में हमें 1000 nits जातर देखने को मिलता है लेकिन इसमें हमें 1800 nits का peak brightness दिया गया है साथी इसमें आपनों को देखने को मिलता है widevine air one का support साथ में netflix और amazon prime पर आपनों को HDR का भी support देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस phone के build quality के बारे में दोस्तों तो इस phone में plastic body देखने को मिलता है साथ में back में आपनों को plastic ही देखने को मिलने वाला है बस glass design लग रहा है लेकिन यह plastic back होने वाला है और front में हमें देखने को मिलता है dragon trail star 2 plus का protection और यह phone IP54 certification के साथ आ रहा है और दोस्तों अब बात करते हैं इस phone के camera के बारे में इस phone में segment first sonica IMX882 camera sensor देखने को मिल जाता है जो की होने वाला है 50 megapixel का और यह sensor OIS को भी support करता है इससे अब video record कर सकते हैं 4K 30fps पर साथ में phone में dual camera setup देखने को मिलता है दूसरा camera होने वाला है 2 megapixel का bokeh camera और साथ ही front camera हमें देखने को मिलता है 16 megapixel का selfie camera जिससे आब video record कर सकते हैं 1080p 30fps पर इस phone का camera cool में अगर decent दिया गया है ultra white camera में देखने को नहीं मिलता है बेक में लेकिन ultra white एक देना चाहिए अब बात करते हैं इस phone के chipset यानि इस phone के processor के बारे में इस phone में under 20,000 में में देखने को मिलता है MediaTek Dimensity 7200 processor जो की 4NM technology पर best है और यह processor महंगे phone में आता है यानि की 25,000 से 30,000 के phone में आपको यह processor देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर IQ के Z9 में ही हमें same processor देखने को मिल जाता है इसलिए इसका नाम रखा गया है fully loaded और इस processor का अन्तूतु इसको निकल कराता है 7,20,000 से 7,50,000 के आसपास यह processor काफी ज़्यादा energy efficient में होने वाला है काफी ज़्यादा powerful भी होने वाला है जिससे आप बैटरी बेकप भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा इस इस phone में बैटरी कितना मिलेगा तो इस phone में आने वाला है 5000 mAh बैटरी with 44 watt charger जो की charger आप लोगों को बोक्स में ही देखने को मिल जाएगा साथी type A to type C cable भी रने वाला है और इस phone में प्रोसेसर इतना ज़्यादा तगड़ा दिया गया है और बैटरी भी 5000 mAh का दिया गया है तो इस phone का backup हमें अगर आप नॉर्मली यूज़ करेंगे बैक अलफों को देखने को मिलेगा 20 hours से 24 hours एन एक दिन का backup इस phone से आप लोगों को आराम से मिल जाएगा और दोस्तों अब बात करते हैं इस phone के storage and color variants के बारे में तो इस phone में हमें दो storage टाइप देखने को मिल जाता है 8GB RAM प्लस 128GB storage और एक है 8GB RAM प्लस 256GB storage साथ ही इस phone में दो color options भी देखने को मिल जाते हैं graphene blue and brushed green साथ ही इस phone में हमें LPDDR 4X RAM टाइप देखने को मिलता है लेकिन इस phone में हमें 3.5mm का audio jack देखने को नहीं मिलेगा इस एक साथ बात कर लेते हैं इस phone के security features के बारे में तो इस phone में मिलने वाला है अगर इस phone में वाला है तो इस phone में सारे sensor देखने को मिल जाते हैं एक्सेलरो मीटर गाइरो सारे sensor देखने को आपको टोइप ही नहीं किया गया है बारे में बात और एमें इस phone के launch date के बारे में बात करें यह phone 12th MAR 2024 को 12 pm पर साथ ही आप इसे बाय कर सकते हैं अगर आप मिजोन के प्राइम मेंबर हैं तो आपनों को ये 13th March 2024 से देखने को मिल जाएगा और अगर आप नन प्राइम मेंबर हैं तो आपनों को ये 14th March 2024 से खरीदने को मिल जाएगा इस फोन का अगर प्रोसेसर इतना ज़्यादा बढ़िया दिया गया है जिसमें अपनों को brightest 1800 nits मिल रहा है तो अब बात करते हैं इस फोन का प्राइस कितना रखा गया है तो दोस्तो इसका बेस मोडल 8GB रेम और 128GB स्टोरिज का प्राइस है 17999 वही 8GB रेम और 256GB स्टोरिज का प्राइस है 19999 तो यह अंडर 20,000 में काफी ज़्यादा बढ़िया फोन होने वाला है और आप हमें कमेंट करके यह बताइए कि क्या आप इस प्राइस पुइंट पे इस फोन को खरेदा पसंद करेंगे या फिर नहीं आप में देहें आप से फिर कसी नेक्ट वीडियो में